नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri. Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फिल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है।
साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू घनश्याम ओरेश्याम और बाबूराम गणपतराय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू इक्कीस दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी खराब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएंगे नहीं तो वे मर जाएंगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है।
तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला सम्मान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। शाम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फिल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फिल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है, तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं।
राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू, श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टीकू तलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहेरा विशेष उपस्थिति गीत संगीत।
संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फ़िल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई, सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफ़िस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फ़िल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे। इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं। हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच, ए मेरी जोरजमीन। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः, प्यार की चटनी। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फ़िल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फिल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Phir Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे, प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है।
तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया, लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे, नहीं तो वे मर जाएँगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं, क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल, पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए, वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा, पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों मुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा।
में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था। लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालांकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टीकू तलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य और अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में।
कांजी के रूप में कीकू शारदा, मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे, मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्जा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति। गीत संगीत संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच ए मेरी जोरजमन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा।
धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फ़िल्म है जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फ़िल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फ़िल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज नाडियाडवाला अभि अभिनय किया अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज़ ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज़ ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फ़िल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने।
बाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया, लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएंगे, नहीं तो वे मर जाएंगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं।
नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहाँ वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुँच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ़्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू, श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फ़िल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहाँ राजू अपने मुँह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में, शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ पप्पू के बॉस के रूप में, मनोज जोशी टोकरा सेठ के रूप में, मिलिंद गुनाजी नानजी भाई के रूप में, पप्पू अंजलि के भाई के रूप में, राजपाल यादव रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में, पीटर के रूप में सुरेश मेनन नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टी गोतलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में, छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी, कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज, कबीरा के गुट के सदस्य और अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज, सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में, कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य, मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्जा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति। गीत संगीत संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच ए मेरी जोरजमीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र गढ़से, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़।
नौ जून 2006 को रिलीज़ हुई फ़िल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इन वर्षों में फ़िल्म ने अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फ़िल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फ़िल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार माँ को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टीयर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे, नहीं तो वे मर जाएँगे। चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं, क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाने की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू, श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं। लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फिल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फिल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं।
जहाँ वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुँच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू, श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टी गोतलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी रामलीला के रावण के रूप में बिजू खोटे मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहेरा विशेष उपस्थिति गीत संगीत।
संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं। हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच, ए मेरी जोरजमीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः, प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है, जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फिल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Phir Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे, प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसे में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है।
तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया, लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे, नहीं तो वे मर जाएँगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं। तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं, क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल, पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए, वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा, पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों मुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फिल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फिल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालांकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में Akshay Kumar, घनश्याम श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टीकू तलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य और अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में।
कांजी के रूप में कीकू शारदा, मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे, मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्जा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति। गीत संगीत संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे, इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच, ए मेरी जोरजमन, इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः, प्यार की चटनी, इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए।
जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है, जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज, विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फिल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपतराव आप्टे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू इक्कीस दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया, लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे, नहीं तो वे मर जाएँगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल, पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। शाम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए, वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा, पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं।
नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगडू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है, तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालांकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में, शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ पप्पू के बॉस के रूप में, मनोज जोशी टोकरा सेठ के रूप में, मिलिंद गुनाजी नानजी भाई के रूप में, पप्पू अंजलि के भाई के रूप में, राजपाल यादव रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में, पीटर के रूप में सुरेश मेनन नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टी गोतलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति, जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में, छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी, कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज, कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज, सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में, कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य, मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहेरा विशेष उपस्थिति, गीत संगीत। संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फ़िल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफ़िस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फ़िल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच ए मेरी ज़मीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़।
नौ जून 2006 को रिलीज़ हुई फ़िल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इन वर्षों में फ़िल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फ़िल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फ़िल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू इक्कीस दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे, नहीं तो वे मर जाएँगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं।
तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं, क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला सामान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू, श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं। लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहाँ वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुँच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ़्तार कर लेते हैं।
राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टी गोतलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति गीत संगीत।
संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी ज़ोहरा ज़बीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फ़िल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई, सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफ़िस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फ़िल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं। हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच, ए मेरी जोरजमीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः, प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएँगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएँगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फ़िल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू।
श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फिल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इन वर्षों में फिल्म ने Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फिल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Phir Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फिल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है।
तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएंगे, नहीं तो वे मर जाएंगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं। तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाने की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएंगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था। लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है, दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहाँ वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे, बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुँच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ़्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू, श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फ़िल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहाँ राजू अपने मुँह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टी गोतलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में।
कांजी के रूप में कीकू शारदा, मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे, मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्जा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति। गीत संगीत संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच ए मेरी जोरजमीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा।
धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फ़िल्म है, जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फ़िल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फ़िल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज़ ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज़ ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़। 9 जून 2006 को रिलीज हुई फ़िल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इन वर्षों में फ़िल्म ने अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फ़िल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फ़िल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू 21 दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने।
बाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी ख़राब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया, लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएंगे नहीं तो वे मर जाएंगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं, तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जांच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं।
नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगडू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं, जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालांकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन।
जॉनी लीवर मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में, शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ पप्पू के बॉस के रूप में, मनोज जोशी टोकरा सेठ के रूप में, मिलिंद गुनाजी नानजी भाई के रूप में, पप्पू अंजलि के भाई के रूप में, राजपाल यादव रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में, पीटर के रूप में सुरेश मेनन नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टीकू तलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में, छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी, कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज, कबीरा के गुट के सदस्य और अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज, सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में, कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी, रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य, मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा, रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य, सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा, कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर, दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति, नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति, बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति। गीत संगीत संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी जोहरा ज़मीन केवल अंत 2000 अंत शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम, निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच ए मेरी ज़मीन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Phir Hera Pheri मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Phir Hera Pheri Phir Hera Pheri अनुवाद मैन की बिजनेस वन अगेन 2006 की एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी फिल्म है जिसे नीरज बोरा ने लिखा और निर्देशित किया है। यह Hera Pheri 2000 की अगली कड़ी और Hera Pheri फ्रेंचाइजी की दूसरी किस्त के रूप में काम करती है। में Akshay Kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल ने बिपाशा बसु, रिमी सेन, जॉनी लीवर और राजपाल यादव के साथ पिछली फिल्म से अपनी यादों को दोहराते हैं। इस प्रकार भाग्य का एक मोड़ राजू, श्याम और बाबूराम का जीवन बदल देता है जब वे धोखेबाज अनुराधा द्वारा धोखा देते हैं। उन्हें अब खूंखार अत्याचारी तोतला सेठ से लिए गए ऋणों को चुकाने का कोई और तरीका होगा। केंद्रीय कथानक उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म लॉक स्टॉक और टू स्मोकिंग बैरल से प्रेरणा लेता है। निर्देशन नीरज वोरा द्वारा लिखित, नीरज वोरा द्वारा निर्मित, फिरोज ए नाडियाडवाला अभि अभिनय किया Akshay Kumar, सुनील शेट्टी, परेश रावल, वर्णनकर्ता नाना पाटेकर, छायांकन बेलराज विरोधों द्वारा दिवाकर पी भोसले, वीरेंद्र घरसे, संगीत दिया है हिमेश रेशमिया, उत्पादन कंपनी बेस इंडस्ट्रीज ग्रुप द्वारा दिया गया बेस्ट इंडस्ट्रीज ग्रुप। जारी करने की तारीख 9 जून 2006, कार्यकारी समय एक सौ तिरपन मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी, बजट 18 करोड़, बॉक्स ऑफिस उनहत्तर पॉइंट बारह करोड़।
नौ जून 2006 को रिलीज़ हुई फ़िल्म एक बड़ी व्यावसायिक सफलता थी। वर्ष की आठवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई। इन वर्षों में फ़िल्म ने अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ रावल, लीवर और यादव जैसे सहायक कलाकारों के कारण एक पंथ का स्तर और महत्वपूर्ण प्रशंसक प्राप्त हुए हैं। इसे अब कॉमेडी फ़िल्मों में से एक मील का पत्थर माना जाता है। साथ ही यह अब तक की सबसे बेहतरीन सीक्वल में से एक है। टोक Hera Pheri राजू, घनश्याम, ओरेश्याम और बाबूराम गणपत राय आपटे प्यार से बाबू भैया कहलाए जाने वाले की टिकड़ी के साथ समाप्त हुआ। अमीर और पैसों में रोलिंग Phir Hera Pheri की कहानी बताती है कि उनके अमीर बनने के बाद क्या होता है। फ़िल्म एक प्रस्तावना के साथ खुलती है जो दर्शकों को लेकर आतंक आशंका तक है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक को अपने नए धन के बावजूद व्यक्तिगत नुकसान हुआ है। श्याम ने अपने एकमात्र अनुराधा शिवशंकर पणिकर को दुर्घटना में खो दिया, राजू ने अपनी बीमार मां को खो दिया और बाबू भैया, जिनके पास हारने के लिए कुछ भी नहीं था, सामान्य ज्ञान के उन छोटे दादा अंशों को खो दिया जो उनके पास थे। तीन आदमी एक विशाल हवेली में एक भव्य जीवन जी रहे हैं और विभिन्न विलास पर कब्जा कर रहे हैं। राजू इक्कीस दिनों में अपने धन को जोड़े रखने के बारे में विचार करे ठग महिला अनुराधा से सुनने वाला, जो एक बैंक मैनेजर होने का दावा कर रहा है और वह श्याम और बाबू भैया को इसके साथ जाने के लिए मना करता है। राजू पहले श्याम और बाबू भैया से तीस लाख की व्यवस्था करता है और फिर अपना बंगला बेचकर पचास लाख की व्यवस्था करता है। वह एक छोटे गुंडे पप्पू को बीस लाख की शेष राशि का योगदान करने के लिए मना करता है ताकि वह एक करोड़ की न्यूनतम राशि चक्र के साथ आ सके, जिसे अनुराधा ने युगल करने का वादा किया है। तीन पैसे का निवेश करते हैं और तीन हफ़्ते बाद पता चलता है कि यह सब एक घोटाला था और अब वे दरिद्र हैं। मामले को और भी खराब करने के लिए उनके पास अपने महल का कब्जा भी नहीं है, जिसे राजू ने आखिरी ज़रूरत के पैसे की व्यवस्था करने के लिए बेच दिया था और एक एक चौल मकान में रहना है। पप्पू अगले दिन पैसे का हिस्सा लेने के लिए बंगले में आता है, लेकिन यह जानकर चौंक जाता है कि राजू चला गया है और अब एक मकान है। पारसी कलेक्टर का व्यवसाय है। पप्पू अब मुश्किल में है क्योंकि उसने एक फुसफुसाए लेकिन खूंखार तिवारी से कर्ज लिया लिए थे, जो भुगतान नहीं करने पर उसे मार डालेगा। वह एक दिन राजू के पास आता है और सुनने के बारे में सहानुभूति का नाटक करता है और वह तीनों अपने मालिक के पास बरगलाता है। उसे बताता है कि वे वही हैं जो पैसे के लिए थे। टियर उन्हें धमकी देता है और कहता है कि उन्हें पैसे लेकर आएँगे नहीं तो वे मर जाएँगे, चूँकि वे तिवारी के कुछ गुंडे घर ले जा रहे हैं।
तिकड़ी प्रबंधन कर रहे हैं। राजू, श्याम और बाबू भैया शहर में लौटने वाले हैं। जब राजू को याद आता है कि उस पर अंजलि पाटेकर नाम की एक महिला का पैसा छिपा है। तीनों उसका घर बन जाते हैं और यह जानकर हैरान रह जाते हैं कि वह पप्पू की बहन है। तिवारी के गुंडे आते हैं और अंजलि का अपहरण कर लेते हैं क्योंकि पप्पू पैसे नहीं लौटाता है। यह महसूस करते हुए कि अंजलि को परेशानी में डालने वाला समान है राजू पैसा फल, पैसा फैसला करता है कि वह आँच के पास जाएगा और उसे मुक्त जाँच की कोशिश करेगा। श्याम और बाबू भैया उनके बिना जाने से मना करते हैं और साथ ही रहने का फैसला करते हैं। तिकड़ी के पास अंजलि को रिहा करने के लिए कहने के लिए वापस चले गए, वापस चले जाते हैं और तिवारी उन्हें रिहा करते हुए पैसे कमा, पैसे लाने के लिए कहते हैं। राजू श्याम और बाबू श्याम के पास गुंडे को वापस करने के लिए चालीस लाख के साथ जाने के लिए अब तीन दिन हैं, नहीं तो वे खुद ही दुर्घटनाग्रस्त हो जाएँगे। पड़ोसी मुन्ना भाई को एक और दोस्त नानजी भाई से ड्रग चोरी करने की साजिश रचते हैं और गलत तरीके से मान लेते हैं कि वे चोरी पैसे करने की बात कर रहे हैं। तीनों के लिए मुन्ना भाई से चोरी करने की योजना है। तीनों बमुश्किल सफल होने का प्रबंधन करते हैं, लेकिन जब उन्हें अंदर पैसा नहीं मिलता है तो वे भटक जाते हैं। राजू ड्रग्स जैसी चीज़ों को पहचानता है और उन्हें बताता है कि उनकी कीमत कम से कम तीन करोड़ तीन मिलियन है। उन्हें लगता है कि अगर वे उन्हें कचरा सेठ को बेच सकते हैं और टायर को भुगतान कर सकते हैं तो वे अमीर भी बन सकते हैं, लेकिन उनका पड़ोसी एक बार फिर उन्हें दवाई चुरा लेता है। वे तब अनुराधा में भागते हैं और वे बताते हैं कि पूरा घोटाला कबीरा पहली फ़िल्म के दृष्टांत ने रचा था। Hera Pheri और उनके करीबी सहयोगी छोटे चेतन तीनों से बदला लेने के लिए और उनके साथ जाने का एकमात्र कारण यह था कि वे उनकी भतीजी को, को कर्जदार बना रहे थे। अनुराधा की बहन कबीरा की गुट की सदस्य थी और पहली फ़िल्म के अपहरण की साजिश का हिस्सा थी था। फिरौती का भुगतान करने के लिए उनके पैसे का रूप बदल दिया गया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी भतीजी बच गई है और उन्हें एक सर्कस ट्रेन कुगड़ू को नाम दिया गया है कि सजावट के नीचे छिपा हुआ है दिया है, तो वह उनके साथ भाग लिया। अंत में सभी लोग एक सर्कस शो में समाप्त होते हैं जहां वे ड्रग्स और हीरो को पकड़ने का प्रयास करते हैं। उन्हें गोरिल्ला सार्वजनिक रूप से पूरे मैदान में बिखरे बिखेर दिया जाता है। जल्द ही पुलिस स्पॉट पर पहुंच जाती है और वे तिवारी, नानजी भाई और छोटे चेतन को गिरफ्तार कर लेते हैं।
राजू, श्याम और बाबू भैया अंजलि, अनुराधा और उनकी भतीजी के साथ भाग गए। राजू पप्पू के सेल फोन और उसके साथ तीन एंटीक बंदूक लेकर भागता है, जिसकी कीमत हर दिन पाँच से छः करोड़ है। हालाँकि वह इसके बारे में नहीं जानता। पप्पू, श्याम और बाबू भैया को बंदूकों के बारे में बताते हैं, जिसके बाद वे राजू को उसके सेल फोन पर कॉल करने की कोशिश करते हैं। फिल्म एक क्लिफ हैंगर में ख़त्म होती है, जहां राजू अपने मुंह में बजते हुए सेलफोन के साथ धीमी को नदी में चमकने वाला है डालना। राजू के रूप में अक्षय कुमार, घनश्याम, श्याम के रूप में सुनील शेट्टी, परेश रावल, बाबू राय, गण गणपत राय आपटे और अरे बाबू भैया के रूप में अनुराधा के रूप में बिपाशा बसु, पप्पू की बहन अंजलि के रूप में रिमी सेन, जॉनी लीवर, मुन्ना भाई ऑब्लिक धोतार चोर के रूप में शरद सक्सेना तिवारी ऑब्लिक तोतला सेठ, पप्पू के बॉस के रूप में मनोज जोशी, टोकरा सेठ के रूप में मिलिंद गुनाजी, नानजी भाई के रूप में पप्पू, अंजलि के भाई के रूप में राजपाल यादव, रवि किशन छोटे तिवारी के साथियों के रूप में पीटर के रूप में सुरेश मेनन, नानजी भाई के सबसे सस्ते साथी और मुन्ना भाई के गुप्त मुखबिर पारसी गन कलेक्टर के रूप में दिनेश हिंगू, टीकू तलसानिया पुलिस अधिकारी के रूप में विशेष उपस्थिति जावेद खान अमरोही खेतवाड़ी पुलिस चौकी कांस्टेबल के रूप में छोटा चेतन के रूप में रजाक खान कबीरा के साथी कबीरा के रूप में गुलशन ग्रोवर आर्काइव फुटेज कबीरा के गुट के सदस्य अनुराधा की बहन के रूप में कश्मीरा शाह आर्काइव फुटेज सुनील पालकिशन वर्मा मुन्ना के भाई के रूप में कांजी के रूप में कीकू शारदा मुन्ना भाई के साथी रामलीला के रावण के रूप में विजू खोटे मंडली के सदस्य मदन सिंह तिवारी के लंबे गुंडे के रूप में आवाज़ शैलेंद्र पांडे डब द्वारा रामलीला के रूप में मनमौजी मंडली के सदस्य सर्कस के जादूगरों के जादूगर के रूप में मुकेश आहूजा कथावाचक के रूप में नाना पाटेकर दिया मिर्ज़ा प्यार की चटनी गाने में एक आइटम गर्ल के रूप में विशेष उपस्थिति नीरज वोरा यात्री के रूप में फ़ोन पर बात कर रहे हैं विशेष उपस्थिति बस कंडक्टर के रूप में घनश्याम रोहिरा विशेष उपस्थिति गीत संगीत। संगीत हिमेश रेशमिया द्वारा रचित था, जिसके बोल समीर उन्होंने लिखा था। Sound track album T Series द्वारा लिखा जारी किया गया था। गीत ए मेरी ज़ोहरा ज़बीन केवल अंत दो हज़ार अंतः शीर्षक क्रेडिट में देखा गया था। यह गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि बाद में इसे फिल्म में जोड़ा गया। गाने के बाद अब राहुल के ड्रीम सीक्वल की जोड़ी गई सीक्वेंस की जोड़ी गई। भारतीय व्यापार वेबसाइट बॉक्स ऑफिस इंडिया लगभग एक करोड़ इकाइयों की बिक्री के अनुसार इस फिल्म का साउंड ट्रैक एल्बम साल का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम था। ट्रैक गाना नंबर एक, Phir Hera Pheri. इस गाने के गायकार सोनू निगम निगम श्याम, कुणाल गांजावाला हैं। गाना नंबर दो, दिल दे दिया है। इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान, कुणाल गांजावाला और आर्य। गाना नंबर तीन, मुझको याद सत्य तेरी। इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर चार, दिल नैना नैनो मारे इस गाने के गायकार रितेश रेशमिया हैं, हिमेश रेशमिया और तुलसी कुमार हैं। गाना नंबर पाँच, ए मेरी जॉर्जमैन इस गाने के गायकार हिमेश रेशमिया हैं। गाना नंबर छः, प्यार की चटनी इस गाने के गायकार सुनिधि चौहान हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।